Corona का आतंक ऐसा है कि अब आप इमेजिन भी नहीं कर सकते कि कोरोना आगे क्या कर सकता है। आपने एक साल तो देखा किस तरह से कोरोना की वजह से लॉकडाउन रहा। क्या फिर से लॉकडाउन की स्थिति बनेगी? क्योंकि दिल्ली सरकार ने एक बार बता दिया फिर से आज कि जिस तरह से कोरोना का आंकड़ा बढ़ रहा है और हॉस्पिटल्स में बेड भी कम पड़ने लगे हैं, तो अब हमें लॉकडाउन लगाना पड़ सकता है। ये एक इशारा जो है उन्होंने दे दिया है अरविंद केजरीवाल ने। क्यों दिया है ये इशारा, हम आपको बताते हैं। लगभग जो कोरोना के केसेस हैं वो आ रहे हैं एक लाख बावन हज़ार के करीब, जो पिछले 24 घंटे की बात है वो मैं बता रहा हूं, और साढ़े आठ सौ से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई है। रिकवरी रेट जो है वो घटता हुआ नज़र आ रहा है। पहले इक्यानवे बिरानवे परसेंट था, उसके बाद नब्बे प्रतिशत पर आ गया है। अगर पीछ-, पिछले तीन हफ्ते की बात करें तो उसमें आठ प्रतिशत रिकवरी रेट गिरा है। महाराष्ट्र की रिकवरी रेट बिरासी प्रतिशत के करीब है। तो रिकवरी रेट में जो कमी है वो देखी जा रही है और इसीलिए चिंताएं बढ़ रही है। हम आपको बताते हैं Bihar का हाल क्या है। Bihar में कोरोना की वजह से अब सर्वदलीय बैठक बुलाई गई है। कोरोना के खतरे को देखते हुए राज्यपाल फागू चौहान की अध्यक्षता में ये बैठक होगी। तमाम जो लोग हैं वो अधिकारी हैं वो सभी उपस्थित रहेंगे। सत्रह अप्रैल को ये बैठक होगी ग्यारह बजे सुबह से, और फिर उसमें बड़ा फैसला आ सकता है कि Bihar में लॉकडाउन लगेगा, नाइट कर्फ्यू लगेगा या क्या कुछ होगा। क्योंकि पिछले दिनों जब नीतीश कुमार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कुछ गाइडलाइंस तय किए थे, उस वक्त ही उन्होंने कहा था कि हो सकता है कि नाइट कर्फ्यू लगाया जाए, और इसी की जो आहट है वो सुनने को अब मिल, मिल रही है कि सत्रह अप्रैल को जो है वो, अ, सर्वदलीय बैठक होगी, जहां पर राज्यपाल फागू चौहान होंगे, जो, अ, प्रधान सचिव है स्वास्थ्य विभाग के वो भी होंगे, और तमाम वो नेता जो संसदीय कार्य मंत्री हैं वो भी होंगे, अ, विजय कुमार चौधरी, और साथ में तारकिशोर प्रसाद भी होंगे। ये जानकारी मिल रही है और इसी जानकारी के तहत आप भी तैयार रहिए कि Bihar में कुछ बड़ा फैसला लिया जा सकता है। अपने आप को सतर्क रखिए क्योंकि कोरोना का केस डेली बढ़ रहा है। तो सर्वदलीय बैठक की तारीख मैं फिर से एक बार दोहरा दूं, सत्रह अप्रैल को सर्वदलीय बैठक है और वो ग्यारह बजे से शुरू होगी। हम आपको जानकारी देंगे, आप जुड़े रहिए The HD News के साथ।